जी हाँ दोस्तों, पेंशन धारकों की बल्ले बल्ले, एक बार फिर पेंशन में भारी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। दोस्तों चलो जान लेते हैं इसकी पूरी जानकारी। आप हमारी वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। दोस्तों आपको बता दें कि बसाल के निवासी प्रकाश चंद्र का कहना है कि प्रदेश सरकार ने बुजुर्गों व गरीब लोगों को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए अच्छी पहल की है, जिसका सीधा लाभ जमीनी स्तर पर पात्र लाभार्थियों तक पहुंचाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार का हाल ही में पेंशन की दरों में बढ़ोतरी करना तथा पेंशन की आयु सीमा को कम करना बेहद सराहनीय कदम है, यानी बहुत अच्छा कदम लिया गया है। प्रकाश चंद ने बताया कि वर्तमान में उन्हें प्रदेश सरकार की ओर से सत्रह सौ रुपये प्रति माह सामाजिक पेंशन प्रदान की जा रही है। उन्होंने कहा कि सामाजिक सुरक्षा pension Yojana के तहत जिला ऊना के लिए उन्हीं नहीं बल्कि प्रदेश स्तर पर अनेकों लोग लाभान्वित हो रहे हैं। इनके लिए प्रकाश चंद ने प्रदेश सरकार का आभार व्यक्त किया। अपर बसाल निवासी प्रकाश चंद सत्तर प्रतिशत दिव्यांग है। प्रकाश चंद ने बताया कि वर्तमान सरकार उन्हें सत्रह सौ रुपये प्रति माह सामाजिक सुरक्षा पेंशन के रूप में दे रही है, जिससे वह अपनी तथा परिवार की ज़रूरतों को पूरा करने में सक्षम बनी है। प्रकाश चंद का बेटा भी पिचासी प्रतिशत शारीरिक रूप से दिव्यांग है। उन्होंने बताया कि बेटे को दिव्यांग पेंशन के साथ साथ तीन हजार रुपये सहारा योजना के तहत आर्थिक सहायता राशि प्रदान की जा रही है। सुरक्षा, सुरक्षित pension Yojana में इजाफा करने के लिए प्रकाश चंद ने जय राम ठाकुर का धन्यवाद किया है। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे YouTube CHANNEL को Subscribe करें और लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके।